नमो नमः। एक बार आपका फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel Sanskrit point पर। आज हम जिस विषय पर बात करेंगे वह है samvad सूक्त। अर्थात आज हम बात करने वाले हैं ऋग्वेद के samvad सूक्त, जो कितने हैं? कुल 20 samvad सूक्त है। किसमें? ऋग्वेद में। परंतु हम जो मेन मेन है आज सिर्फ उन्हीं पर चर्चा करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। सर्वप्रथम हम ध्यान देंगे पुरूरवा उर्वशी samvad सूक्त पर। यह ऋग्वेद का दशम मंडल का पिचानवेवा सूक्त है और कितने मंत्र हैं? 18 मंत्र हैं। ऋषि हैं इसके पुरूरवा एल और उर्वशी। और यदि देवता की बात की जाए तो देवता है उर्वशी और पुरूरवा एल। छंद है त्रिष्टुप और स्वर कौन सा है? धैवत स्वर है। ये मेन पॉइंट्स हैं जो किसके हैं? पुरूरवा उर्वशी samvad सूक्त के। नेक्स्ट पर ध्यान देते हैं। नेक्स्ट है यम यमी samvad सूक्त। यह दशम मंडल का 10वां सूक्त है। इसे हम इस तरह भी लिखा हुआ आ सकता है, दशम मंडल का 10वां सूक्त। इसका मतलब ही क्या है कि ऋग्वेद का दशम मंडल का 10वां सूक्त कौन सा है? यम यमी है। कितने मंत्र हैं? 14 मंत्र हैं। और ऋषि कौन है? यमी वैवस्वती, यम वैवस्वत। और देवता की यदि बात करें तो देवता कौन है? यम वैवस्वत और यमी वैवस्वती। छंद की यदि बात करें तो छंद है इसमें त्रिष्टुप। आप ध्यान दीजिएगा जो samvad सूक्त है उसमें अधिकतर त्रिष्टुप छंद का प्रयोग किया गया है। स्वर कौन सा है? धैवत स्वर है। ठीक है, नेक्स्ट पर ध्यान देते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा सरमापणी samvad सूक्त। सरमापणी samvad सूक्त दशम मंडल का 108वां सूक्त है। आपसे पूछ लिया जाएगा सरमापणी samvad सूक्त कौन से वेद से है, तो ऋग्वेद से है। मंडल से कौन से है? दशम मंडल से है। और कौन सा सूक्त है? 108वां samvad सूक्त है। मंत्र इसमें केवल 11 हैं। यदि बात करें हम इसमें क्या है तो सरमा नामक एक शुनी और पणी नामक असुर के बीच का वार्तालाप सरमापणी samvad सूक्त में है। जैसे कि आप सभी जानते हैं samvad सूक्त अर्थात दो के बीच की बातों का वर्णन जिसमें हो, जिसमें दो करैक्टर आपस में वार्तालाप करते हैं, वह samvad सूक्त होते हैं। इसके ऋषि हैं पणी शर्मा और देवता है सरमा पणी। छंद यदि बात करें तो छंद है त्रिष्टुप। जैसा कि हम आपको पहले ही कह चुके हैं samvad सूक्त में अधिकतर जो मेन मेन है उन सभी के क्या है? त्रिष्टुप छंद है। और स्वर भी कौन सा है? धैवत स्वर है। यदि हम नेक्स्ट पर ध्यान दें, नेक्स्ट आता है हमारा विश्वामित्र नदी samvad सूक्त। बहुत इंपॉर्टेंट है यह भी।
इसमें क्या है? विश्वामित्र और नदी के बीच की वार्तालाप हो रही है। देखिए, तीसरे मंडल का तैतीसवां सूक्त है यह। अभी जो हमने बात करी थी कौन कौन से? पुरूरवा उर्वशी, फिर यम यमी और सरमापणी, ये तीनों थे दशम मंडल के। परंतु विश्वामित्र और नदी संवाद सूक्त तृतीय मंडल का है और तैतीसवां सूक्त है और मंत्र भी कितने हैं? तेरह। सबसे सरल रहता है विश्वामित्र नदी संवाद सूक्त को याद रखना। क्यों? क्योंकि तीसरे मंडल का है, तैतीसवां सूक्त है और तेरह मंत्र है। सब तीन से ही चल रहे हैं, इसलिए आराम से याद रह जाता है। क्या है? विश्वामित्र द्वारा शुतुद्री और विपाट नदियों से मार्ग की बात है। यह भी आ जाएगा कि नदी, जो विश्वामित्र नदी संवाद सूक्त में किस नदी का वर्णन है, किस नदी से वार्तालाप हो रही है, तो आपको दोनों नदियों का नाम याद रखना है। ठीक है, ऋषि विश्वामित्र है और देवता नदियां हैं। नदियां कौन सी? विपाट और शुतुद्री नदी। छंद है इसमें पंक्ति, त्रिष्टुप और उष्टिक इसमें छंद का प्रयोग किया गया है। उम्मीद करते हैं आपको ये चारों संवाद सूक्त अच्छे से समझ में आए होंगे। यदि कोई भी संकोच, कोई भी प्रश्न आपके मस्तिष्क में हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हैं।
और यदि आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकती हैं, जिससे आपको बाद में याद रखने में आसानी होगी।
आपका दिन शुभ हो। हमसे जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।